प्रणाम मैं अन्मुल चर्मा और मैं कुमारी निहां स्वागत है आप सभी का डिएस्वीवी टीवी की विशेश प्रस्तुती श्रद्धी की कक्षा से में देव संस्कृती विश्विद्यले के मृतिंजे सभागार में चल रहे चैत्र नवरात्री के तृतिय दिवशुपर कुलादी पतिश्रा देड डॉक्टर प्रणव पांडिया जी ने अपनी राम चरित्र मानस की विशेश कक्षा में राम अफ्तार का महत्व बताया और अफ्तार के मुख्य कारण और कथाओं का वर्णन किया उन्होंने बताया कि श्री राम की चरित्र को मन में रखकर लिखे गए ग्रंथ कोई श्री राम चरित्र मानस कहते हैं कि हम कैसे जुड़े हैं वो भगवान से जुड़ते हैं हम भगवान राम जब आते हैं जब अवतार लेते हैं सोई जस गाई भगत भवत रही है उनके एश को गाकर जो भगत होते हैं वो इस संसार से पार हो जाते हैं कर्पासिंदु projetoनेहित द narतनों जानाहिए। भगवान करपासिंदु हैं, कर्पा के सागर आए। उसी कारण नरतन हैं दारण करते हैं- भगवान शिव थी राम-भक्तों के इतके कारण estabhiуди. भगवान शिव केते है, पार्वती, अब में तुमको히 सुनाता हूँ। कथा हैं के तुन हों दोई की बात करेंगे किसमें हर तो मैं हर यूग में भगवान ने जन्मली है जब आत्मा का परमात्मा से मिलन होता है और मानफता को जीवन का आधार प्राप्त होता है चैत्रनवरात्री हमें व्यवस्ति जीवन दिना सिखाती है और यह बताती है कि किस प्रकार हम सैयम रख कर अपने जीवन में मर्यादा को धारन कर सकते हैं भगवान श्री राम का अवतार भी मनुष्य को मर्यादा की सीख देने के लिए हुआ है। उनके जीवन दर्शन में मर्यादा पुरुषवत्म व्यक्तित्व साफ जलकता है। भगवान राम के अवतार होते हैं, प्रभु की मर्यादा इस्थापित होती हैं, मानों जीवन को मर्यादा की ज्ञान मिलता है। हर मनुष्य को इन मर्यादाओं के हिसाब से चलना जाई है। जो इन मर्यादाओं को लागेगा, उसको दंड बिलेगा। किस तरह से शारीरिक, मानसिक, कष्ट और तरह तरह की परिशानिया। श्रद्धे कुल आदिपती जी अपनी विशेश कक्षा को संभूधित करते हुए बताते हैं कि भागनाएं हमारे जीवन का आधार होती है। हम अपने अंदर कैसी भागना को आत्मसाद करते हैं या हम पर देधर करता है। भाग्वान की कठा को सदय शुध बुद्धी के साथ सुनना चाहिए। जिस प्रकार म अकंगा का स्तनान कर्मों को शुध करता है, ठीक उसी प्रकार राम कठा कामरित- आत्मा को शुध करता है। सद गुद्धी ही सद ग्यान के द्वार को खोलती है जिससे कामनाय जन नहीं रती। जभिर्दय, निर्दोश, निश्पाप, निश्छल, निर्मल मन से अपने आराध्य का गुनगान करता है तब भक्ति का अर्थ सार्थक होता है। धर्ण, अर्थ, काम मोक्ष में भी केवल मोक्ष को ही सास्वत माना गया है। जो बिना निश्छलवक्ति के पाना असंभव है। प्रिशत केते हैं नायमात्ना प्रवचनेन लभ़्यों यह जो बुद्धी के कुतर के नाते हैं, यह बहुत करना बहुत सुनना इससे नहीं होते हैं। भगवान को अपने भक्त से सर्फ निश्काम और दोश्रहित प्रेम की कामना होती है। नौदिवश्य विशेश्य कक्षा में श्रदे ने रामचरित्र मानस का वर्णन करते हुए बताया है कि जो मनुष्य शरीर का नास होने से पूर, काम और प्रोत को जीत लेता है, वह योगी और सुखी होता है। भगवार अपने भग्त से सर्फ निश्काम और दोश्रहित प्रेम की भावना करते हैं। चैत्र नवरात के तृतिय दिवस पर कल शद्धे द्वारा भग्त के भाव को प्रदर्शित किया गया। कहा गया है कि राम ही केवल प्रेम प्यागा। अर्थात राम को हम, भगवान को हम सिर्फ प्रेम के द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। उसके प्रती जो भाव हमारे मन में होते हैं, हम भाव के द्वारा प्रभू को प्राप्त करते हैं। क्योंकि प्रभु भाव की भूके होते हैं इसी प्रकार अमृत स्वरूप, प्रेम स्वरूप और संतोस जैसी भावना अपने अंदर आत्मसार करने के लिए जुड़े रहें श्रदे की विशेश काक्षा में और देखते रहे हमारा यूट्यूब चैनल देश्वीवी टीवी आपको यहाँ प्रस्तुती कैसी लगी? अपने महत्मपूर्ण सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में लिकना ना भूलें धन्यवाद झालें